नमस्कार, Success Speaks में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, पिछले हफ्ते हम Dhawal Jaiswal से बात कर रहे थे उनकी सफलता के सफ़र के बारे में। धवल जिन्होंने साल 2015 के सिविल सेवा परीक्षा में चार सौ बावनवां स्थान प्राप्त किया है। आइए आज अपने इस सफ़र को अंजाम तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं। धवल, आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो धवल जी, अक्सर देखा गया है कि ias और सिविल सेवा परीक्षा की जब भी हम बात करते हैं तो वहाँ पे जो वर्निकुलर लैंग्वेजेस हैं या जो भारतीय भाषाएँ हैं और हिंदी है, छात्रों को लगता है कि नहीं, अगर आप अगर आप इंग्लिश मीडियम से नहीं हैं तो कहीं ना कहीं आप में किसी चीज़ से आप आप पिछड़ रहे हैं और आप हिंदी को लेकर ही आगे बढ़े हैं और सफलता प्राप्त की है, तो कि, ये कितना सही है?
देखिए, मेरा माध्यम शुरू से ही पढ़ाई का हिंदी रहा है और मैंने हिंदी माध्यम से ही ये परीक्षा उत्तीर्ण की है। मुझे लगता है कि ये जो आपका सवाल है ये और इसके पीछे जो छुपा हुआ मनोभाव है, इसमें समस्या ये होती है कि ये पूर्णतः सत्य नहीं है। अगर हम आ, किसी कंटेंट पे, हाँ, कुछ सत्यता है वो तैयारी के दौरान आपको समझ में आती है, जैसे कि जो नया पूरा वेबसाइट का माध्यम है या नया जो पब्लिकेशन हाउस है वो प्रायः अंग्रेज़ी में ही उपलब्ध है, तो हिंदी माध्यम में थोड़ी सी दिक्कतें आती हैं या भा, समस्त भारतीय भाषाओं में थोड़ी सी दिक्कतें आती हैं।
पर कुछ सत्य है, कुछ कुछ
लेकिन मुझे लगता है कि इस हीन भावना से निकलने की ज़रूरत है और मुझे ये हीन भावना कभी नहीं थी। मुझे अपने माध्यम पर गर्व था और मैं अपने माध्यम के साथ तैयारी करने में कंफर्ट था। बाकी ये है कि UPSC के एग्ज़ाम का नेचर ऐसा है कि UPSC आपसे मेहनत की डिमांड करती है, तो अगर कुछ चीज़ें आपको अंग्रेज़ी में पढ़नी पड़ेंगी तो आपको पढ़ना चाहिए, क्योंकि अंततः ये मेहनत का ही एग्ज़ाम है। तो मुझे लगता है कि ये जो अभाव है या ये जो गैप है इसको आप पाट सकते हैं अपनी मेहनत के आधार पे। लेकिन कहीं से भी ऐसा नहीं कहा जा सकता है कि UPSC कहीं डिस्क्रिमिनेशन करती है या हिंदी माध्यम से चयन नहीं होता है। इस मामले में मैं एक चीज़ ज़रूर कहना चाहूँगा, मतलब अपने साथ के लोगों को और जो तैयारी करते हैं उस उनको भी, कि महाभारत में कौरव केवल इसलिए नहीं हारे थे कि वो अनैतिक थे। महाभारत में कौरव इसलिए भी हारे थे क्योंकि उन्हें पता था कि वो हारेंगे। इसलिए अपने माध्यम के साथ कभी भी ये मत सोचिए कि आपका माध्यम कमज़ोर है। आप जिस माध्यम में तैयारी कर रहे हैं उस माध्यम में पूरे आत्मविश्वास के साथ जाइए, निश्चित रूप से सफलता मिलेगी।
अब हम थोड़ी सी स्ट्रैटेजी की बात करते हैं कि स्पेशली जो हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स के लिए आपकी बातें बहुत इंस्पायरिंग होगी। तो एक स्टार्टिंग ऑफ प्रिपरेशन, जो मान लीजिए कि जो लोग बिल्कुल स्टार्ट करने वाले हैं, पहले उनकी बात करते हैं फिर आगे दूसरों की बात करते हैं, उनके लिए आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, अगर आप प्रारंभ में तैयारी कर रहे हैं तो सबसे पहले UPSC के पाठ्यक्रम को बहुत अच्छे से देखिए, उसको एक बार नहीं उसको दस बार देखिए। जितना ज़्यादा आप syllabus के करीब होंगे उतना ज़्यादा UPSC का रिजल्ट आपके करीब होगा।
बहुत अच्छा। हम्म।
इसके बाद आप शुरुआत करिए प्रश्न पत्रों को देखना, क्वेश्चन पेपर जो लास्ट ईयर के हैं वो प्रीलिम्स के हैं, मेंस के हैं, उनको देखिए। और NCERT सबसे अच्छा माध्यम होता है शुरुआत करने के लिए।
जो फंडामेंटल जिसे क्लियर करना रहे।
हाँ, वहाँ से आपका आधारभूत जो फंडामेंटल सिस्टम है वो सारी चीज़ें क्लियर होंगी, तो NCERTs को पढ़िए। उसके अलावा जो भी आपकी जो बेसिक किताबें हैं उनका अध्ययन करिए, लेकिन पाठ्यक्रम को, क्वेश्चंस पेपर को, इनको लगातार देखते रहिए। ये दो बेस्ट फ्रेंड हैं आपके UPSC के, जो आपको UPSC की पूरी यात्रा में मदद करेंगे। अगर आप इनसे दूर होते हैं तो UPSC का रिजल्ट आपसे दूर होता है।
जो लोग अब 2017 में एग्ज़ाम देंगे उनके लिए अभी से लेकर के जो समय बचा हुआ क्या स्ट्रेटजी आप सजेस्ट करेंगे?
देखिए, 2017 का अगर आप एग्ज़ाम दे रहे हैं तो आपके पास टाइम कम है, आपको बहुत टू द पॉइंट तैयारी करनी होगी। प्रीलिम्स के लिए अलग स्ट्रेटजी बनानी पड़ेगी, मेंस के लिए अलग स्ट्रेटजी बनानी पड़ेगी, इंटीग्रेटेड अप्रोच अपनाइए। लेकिन जब जैसा एग्ज़ाम आए उस एग्ज़ाम पे थोड़े समय पहले टू द पॉइंट फोकस हो जाइए। मान लीजिए अगर आप प्रीलिम्स दे रहे हैं और प्रीलिम्स में दो महीना बचा है, तो दो महीने में आप प्रीलिम्स का जो भी नेचर है, प्रीलिम्स के जो भी क्वेश्चन पेपर हैं, जो पैटर्न है, उनको समझिए, उनकी डिमांड्स पूरी करिए, वो सबसे अच्छी स्ट्रेटजी है। बाकी आप इंटीग्रेटेड तैयारी करते रहिए, मेहनत करिए, सिलेबस को कंप्लीट करिए, बहुत ज़्यादा सेलेक्टिव मत होइए, क्योंकि जो नया पैटर्न है वो आपको सेलेक्टिव नहीं होने देगा। और जो भी सेगमेंट हैं अलग अलग, चाहे वो साइंस टेक हो, इकॉनमी हो, पॉलिटी हो, हिस्ट्री हो, इनको बहुत अच्छे से करिए। और रिवीजन, रिवीजन सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट है।
रिवीजन बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्योंकि स्टूडेंट के साथ नॉर्मली ये होता है वो भूल जाते हैं।
भूल जाते हैं उन्हें वो वो ऑप्शन एलिमिनेट,
आपके हिसाब से रिवीजन के लिए पीरियोडिकली कितना टाइम के बाद करना चाहिए रिवाइज?
ऐसा कोई फिक्स नहीं है, लेकिन मुझे लगता है कि हर टॉपिक को दस दिन पंद्रह दिन बाद दोहराने की ज़रूरत होती है।
आपको नहीं लगता कि मेरा ख्याल है कि वंस ए वीक, मतलब पूरे हफ्ते में हमने क्या पढ़ाई की, एक दिन उसको रिकैप्चुलेट का यदि समय हफ्ते में एक दिन रख लें तो एक रूटीन में आ जाएगा कि हमने लास्ट वीक में क्या पढ़ाई की और फिर हमने सातवें दिन जो हमने क्या किया,
हाँ बिल्कुल, मतलब आप छोटे छोटे गोल्स अगर सेट कर रहे हैं तो उसमें सबसे अच्छा यही होता है कि आप हफ्ते भर जिस सब्जेक्ट की पढ़ाई की, फिर एक दिन आपने रखा है उसको इवेल्युएट किया कि हमें कितना याद है या हम कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट कर पा रहे हैं, कितने क्वेश्चन सॉल्व कर पा रहे हैं, और उसके बाद उसको आगे पढ़ें।
उसके बाद फिर उसके आगे बढ़े।
जहाँ जो कमी है उसको उसी समय दूर करें, उसको मतलब टाले नहीं, मतलब जो भी समस्याएं हैं अपनी कमियों को पहचानिए और उस रिवीजन सिस्टम में उस चीज़ को डेवलप करिए।
एक माइलस्टोन होना चाहिए कि किसके बाद हम इसको इवेलुएट करके चलें कि अगला माइलस्टोन हमारा क्या होने जा रहा है, राइट।
हाँ बिल्कुल।
इसका अब जो लोग इस बार मेंस देने जा रहे हैं, चूँकि मेंस के लिए अब मुश्किल से एक महीने का टाइम बच गया है, तो उसके लिए आप क्या कहना चाहिए, क्या स्टडीज होना चाहिए? आप भी मेंस दे रहे हैं इस बार जो फिर से,
देखिए, मेरा मानना है कि अब मेंस में कम टाइम बचा हुआ है तो कुछ भी नया मत पढ़िए, जो भी आपने पहले पढ़ा हुआ है उन्हीं को दोहराइए। कुछ चीज़ें जो बच गई हैं नहीं पढ़नी है उनको थोड़ा एक आध हफ्ते का समय आप और ले सकते हैं, लेकिन इसके बाद आप कुछ भी नया ना पढ़ें। जो चीज़ें आपने पढ़ी हुई हैं उन्हीं को दोहराएं, बार बार रिवाइज़ करें, क्योंकि यकीन मानिए जो पैटर्न अब है मेंस का, पाँच दिन लगातार पेपर है, सुबह शाम की शिफ्ट में पेपर है, आपको गैप नहीं मिलेगा रिवीजन के लिए। तो जो चीज़ आप रिवाइज़ किए होंगे एग्ज़ाम हॉल में वही आपके साथ जाएंगी, कुछ भी नया, हाँ कुछ भी नया नहीं जाएगा।
राइटिंग प्रैक्टिस मेनली चीज़ है।
और इसके अलावा answer writing प्रैक्टिस वो सबसे इंपॉर्टेंट है, जो सक्सेस की जिसे कहते हैं कि वही टूल है जो आपको सक्सेस वहाँ पे दिलाएगा। तो जितने ज़्यादा आप answer writing की प्रैक्टिस कर सकते हैं वो करें, उससे टाइम मैनेजमेंट, लैंग्वेज की जो प्रॉब्लम है वो दूर होगी और आप अपने आप को इवेलुएट कर पाएंगे कि आपकी तैयारी कहाँ तक पहुँची है।
राइट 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 एक राइटिंग प्रैक्टिस जितना ज़्यादा किया जाएगा उतना बेनिफिट रहेगा, अदरवाइज तो फिर बिखराव बना रहेगा स्टडी के बीच में।
जी। हाँ, वो एग्ज़ाम के प्रेशर में वो होना डेफिनेटली है। अगर आपने राइटिंग प्रैक्टिस नहीं की है तो कई समस्याएं आएंगी। आपको क्वेश्चंस आप जल्दबाजी में पढ़ेंगे तो आंसर्स आप ठीक से नहीं कर पाएंगे, क्वेश्चंस को रिस्पॉन्ड नहीं कर पाएंगे, और सबसे बड़ा टाइम मैनेजमेंट कि आप क्वेश्चंस पूरे नहीं कर पाएंगे, क्योंकि उस तीन घंटे में उस दबाव की परिस्थितियों में बीस प्रश्नों को हल करना टू हंड्रेड वर्ड्स में, तो ये एक टफ टास्क है, एक चैलेंज है बड़ा। तो इस चैलेंज को अगर करना है पूरा तो मुझे लगता है कि घर पे उसकी प्रैक्टिस करके जाएं।
क्योंकि हम राइटिंग की बात कर रहे हैं तो राइटिंग में स्पेशली एक आती है कि क्वेश्चन दिमाग में आता है स्टूडेंट को कि मान लीजिए 200 वर्ड्स में लिखना है तो हम कितना कम और ज़्यादा कर सकते हैं, इस बारे में आप लोगों को राय दीजिए।
मुझे लगता है कि ट्वेंटी प्लस माइनस चलता है, मतलब बीस शब्द आप कम भी कर सकते हैं, बीस शब्द ज़्यादा भी कर सकते हैं।
हाँ, मतलब
कंटेंट महत्वपूर्ण है, ना कि वर्ड लिमिट, मुझे ऐसा लगता है। इसीलिए UPSC लिखती है कि टू हंड्रेड वर्ड्स तक।
बट फिर भी बहुत बड़ा डिफरेंस नहीं होना चाहिए।
हाँ, बहुत बड़ा डिफरेंस होना भी नहीं चाहिए, और अब वो स्पेस भी नहीं है क्योंकि कॉपियाँ लिमिटेड हैं, स्पेस लिमिटेड है, और टाइम की प्रॉब्लम तो हमेशा रहती है।
समय भी नहीं है, स्पेस भी नहीं है और समय भी नहीं है। और फिर आती है उसकी गाइडलाइंस जो है, जो कैंडिडेट को एनालाइज करना, डिस्कस करना, इलस्ट्रेट करना, तो उसके बारे में कैंडिडेट को स्पेशली ध्यान देना चाहिए कि उस चीज़ को ध्यान में रखते हुए प्रैक्टिस करें।
हम्म, हाँ, हम्म, जो शब्द पूछ रहा है UPSC अपने एग्जाम में, जो क्वेश्चन में डाल रहा है कि एनालिसिस, डिस्कशन, क्रिटिकली एनालिसिस, तो उन सारे शब्दों पर ध्यान देना चाहिए। UPSC ऐसे ही नहीं डाल रहा है, तो उन शब्दों की गंभीरता को समझें और उन शब्दों के डिमांड के अकॉर्डिंग आप आंसर देने की कोशिश करें। अगर कहीं क्रिटिकल एनालाइज करना है तो वहाँ पर वो करें, सजेशन देना है तो वो करें, या what do you think, give suggestion, तो इन सारी चीज़ों पर बात।
आप आपने हालांकि जो सब्जेक्ट लिया, हिंदी साहित्य लिया है आपने सब्जेक्ट में, तो नेचुरली जो बच्चे जो फ्यूचर में जो स्टूडेंट्स लेना चाहते हैं उनके लिए एक आकर्षण होगा कि हिंदी साहित्य में क्या पढ़ना चाहिए, कैसे पढ़ना चाहिए। लेकिन आपका चूंकि बैकग्राउंड भी था हिंदी साहित्य का, आपने तो सब्जेक्ट ले लिया, लेकिन थोड़ी सी हम बात पहले करना चाहेंगे कि ऑप्शनल सब्जेक्ट के सिलेक्शन में किन बातों का ध्यान रखना चाहिए।
देखिए, ऑप्शनल के सिलेक्शन में सबसे बड़ी चीज़ है वो अपने इंटरेस्ट को ध्यान में रखना चाहिए, क्योंकि ऑप्शनल का नेचर थोड़ा सा जनरल स्टडीज से डिफरेंट होता है। ऑप्शनल पेपर के जो क्वेश्चन होते हैं वो थोड़े डेप्थ में होते हैं, गहराई में होते हैं और काफ़ी सिलेबस कवर करते हैं। तो इसलिए अगर आपका इंटरेस्ट उस सब्जेक्ट में नहीं होगा तो एक टाइम बीइंग के बाद आप फंस जाएंगे उस सब्जेक्ट में, आपको इंटरेस्ट नहीं जगेगा, तो आप उसकी तैयारी बहुत मुकम्मल तरीके से नहीं कर पाएंगे। तो मुझे लगता है कि पहला जो आधारभूत जिस जो पैरामीटर है ऑप्शनल के को डिसाइड करने का, वो है आपका इंटरेस्ट। इसके अलावा आप अपना देख सकते हैं, अगर आपका ग्रेजुएशन में वो सब्जेक्ट रहा है या पोस्ट ग्रेजुएशन में सब्जेक्ट रहा है तो आप उसको चुन सकते हैं। बिल्कुल भी ऐसा सब्जेक्ट मत चुनिए जो इन आधारों पर तय होता है कि इस सब्जेक्ट के पर्टिकुलर उस साल मार्क्स कितने आए। ये सबसे गलत तरीका होता है किसी भी सब्जेक्ट के सिलेक्शन का। अगर आप इस आधार पर विषयों का चयन करते हैं तो मुझे लगता है कि अगर अगले साल उस विषय में कम मार्क्स आ गए तो आप दिक्कत में फंसेंगे।
फिर फिर वो कन्फ्यूजन शुरू हो गया,
तो वो एक जो साइकिल शुरू होगी वो एंडलेस साइकिल होगी। आप हर साल ये बात सोचेंगे कि मुझे इस साल ये सब्जेक्ट रखना है, अगले साल ये रखना है। तो एक सब्जेक्ट को सेलेक्ट सेलेक्ट करिए और उसके साथ कंटिन्यूटी रखिए, उस पर भरोसा रखिए और उस पर मेहनत करिए। तो इसलिए इंटरेस्ट बहुत ज़रूरी है मुझे लगता है।
वो लगातार फ्लक्चुएट करते रहने से फिर उसमें कोई स्ट्रेंथ भी डेवलप नहीं होगा।
नहीं, नहीं हो पाएगी।
एक इम्पोर्टेंट बात यहाँ आती है कि सब्जेक्ट के साथ जैसे हिंदी लिटरेचर आपका साहित्य तो हिंदी साहित्य की तैयारी में सबसे पहले तो किन लोगों को हिंदी हिंदी साहित्य लेना चाहिए? क्योंकि कई बार होता है कि ट्रेन चलता है सारे हिंदी मीडियम के स्टूडेंट सोच रहे हैं कि हिंदी लिटरेचर लेने से हम आई बन जाएंगे। आप क्या कहना चाहेंगे हिंदी साहित्य किसको लेना चाहिए?
मुझे लगता है कि हिंदी साहित्य उन लोगों को लेना चाहिए जिनको थोड़ा सा साहित्य के साथ लगाव है। आ, मतलब उन्हें कविताएं पसंद हैं, कहानियाँ पसंद हैं, या क्रिएट क्रिएटिविटी पसंद है, या थोड़ी सी वो संवेदनशीलता है, तो मुझे लगता है कि उन सारे लोगों को हिंदी साहित्य ऑप्ट कर सकते हैं।
टेम्परामेंट कम से कम साहित्यिक है।
लेकिन इसके अलावा इंटरेस्ट देखना चाहिए। कभी ऐसा ना हो कि आपको कविताएं पसंद हैं लेकिन आप वो केवल हिंदी साहित्य के विषय में केवल कविताएं नहीं हैं, उसमें भाषा विज्ञान भी है, उसमें नॉवेल्स भी हैं, उनमें क्रिटिक्स भी हैं, तो केवल एक पोर्शन के आधार पर आप डिसीज़न नहीं ले सकते हैं। तो सबसे अच्छा तरीका होता है आप पूरे पाठ्यक्रम को देखें एक बार और उसके बाद डिसाइड करें कि आपको ये विषय सूट करेगा नहीं या नहीं।
और उसके बाद तैयार करें।
ये किसी भी लिटरेचर के साथ है, संस्कृत लिटरेचर हो या कोई भी मराठी हो, गुजराती हो, ये किसी भी लिटरेचर के साथ है।
तो हिंदी साहित्य की तैयारी में आप उन लोगों को जो मान लीजिए कि जिन लोग के ने डिसीजन ले लिया है, लेना चाहते हैं, तैयारी करने का आपको स्टार्ट कहाँ से समझाएंगे और क्या किन चीज़ों को ध्यान रखना चाहिए हिंदी साहित्य में?
हिंदी साहित्य की शुरुआत अगर आपको करनी है तो आप एन सी ई आर टीज़ देख सकते हैं जो हिंदी साहित्य से रिलेटेड हैं, उससे आपको बेसिक नॉलेज हो जाएगी। इसके अलावा जो हिंदी साहित्य के इतिहास हैं लिखे गए हैं रामचंद्र शुक्ल के द्वारा, हजारी प्रसाद द्विवेदी के द्वारा या फिर रामस्वरूप चतुर्वेदी के द्वारा, उनको आपको पढ़ना चाहिए। और इसके अलावा कुछ किताबें हैं जो अलग अलग सेगमेंट से रिलेटेड हैं, उन किताबों को लीजिए, उन किताबों से नोट्स बना सकते हैं आप। और थोड़ा सा सिलेबस चूँकि बड़ा है तो सिलेबस की एक पूरी तैयारी आपको रखनी चाहिए। आप सेलेक्टिव नहीं हो सकते हैं सिलेबस में, जैसा कि मैंने पहले भी कहा, क्योंकि UPSC एक ही प्रश्न के अंदर तीन तीन सब पार्ट पूछ रही है और वो कंपलसरी हो रहे हैं करने, तो आप अगर सेलेक्टिव होंगे तो आप वो पोर्शन आप नहीं ऑप्ट कर पाएंगे, तो इसलिए आप वहाँ पे दिक्कत में फंस जाएंगे।
अलग अलग टाइप में।
तो मुझे लगता है हिंदी साहित्य की अगर शुरुआत करनी है तो हिंदी साहित्य के इतिहासों को आप अच्छे से पढ़ें, उससे आपको ये भी पता चलेगा कि आपका जो तेवर है और हिंदी साहित्य का जो तेवर है वो मैच कर रहा है या नहीं कर रहा है, और उस आधार पर आप तैयारी आगे बढ़ा सकते हैं।
थोड़ी सी अब हम लोग एस्से के पेपर की बात करते हैं, जो है उसके बारे में एक अच्छा एस्से लिखने, चूँकि आप साहित्य के भी विद्यार्थी रहे हैं, तो आप ये बताइए कि अच्छा एस्से लिखा जाने के लिए क्या करना चाहिए, किन बातों को ध्यान रखना चाहिए?
देखिए, अगर UPSC के पैरामीटर्स को ध्यान में रखें तो अच्छा ऐसे लिखने के लिए सबसे ज़रूरी चीज़ जो होती है वो विषय का चयन होता है।
हम्म।
आप सही विषय ऑप्ट कर रहे हैं, ये सबसे ज़रूरी है। अगर आपने गलती से भी गलत विषय चुन लिया जिस पे आपका कमांड नहीं है, तो आप पूरे ऐसे के साथ साथ नहीं निभा पाएंगे। तो सब्जेक्ट सिलेक्शन सबसे इंपॉर्टेंट है। उसके बाद कंटेंट उस ऐसे में क्या डाल रहे हैं ये इंपॉर्टेंट है। आप शुरुआत कैसी कर रहे हैं, भूमिका आपकी आकर्षक है कि नहीं है, निष्कर्ष आपने कितना कसा हुआ लिखा है, निष्कर्ष में आपने कितनी बातों को जस्टिफाई किया है जो आप शुरू से लेके चल रहे हैं, और इसके अलावा जो बीच की बॉडी है वो, और एक फ्लो होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि जिसे कहते हैं कि कड़ी से कड़ी आप जोड़ सकते हैं उसमें, तो वो चीज़ निबंध के लिए बहुत ज़रूरी होती है।
हम्म। जोड़ के रहना,
और निश्चित रूप से निबंध के लिए भाषा एक महत्वपूर्ण फैक्टर होता है जिस पे अंक मिलते हैं कि आपकी भाषा भाषा आपकी नॉर्मल होनी चाहिए, जो भाषा एग्ज़ाम को एग्ज़ामिनर को समझ में आए, वहाँ बहुत ज़्यादा आपको अलंकारिक भाषा या फ्लोरी लैंग्वेज का प्रयोग नहीं करना होता है।
किस तरह की भाषा लिखनी चाहिए, सरल हो और समझ में।
तो भाषा भी एक महत्वपूर्ण फैक्टर होता है मुझे लगता है ऐसे के संदर्भ में।
अच्छा, कि एक उसमें से मजबूती आए, डेवलप कर सकें लोग, उसके लिए क्या करना चाहिए, ऐसे प्रैक्टिस कैसे करनी चाहिए?
मुझे लगता है कि ऐसे के लिए घर पे आप जो UPSC ने प्रीवियस ईयर ऐसे पूछे हैं वो सबसे अच्छा तरीका होता है कि उन विषयों पर लिखिए और उन विषयों पर लिख के आप किसी सीनियर से या किसी टीचर से या जहाँ भी आप क्लासेस कर रहे हो या कोई आपका गाइड मेंटर हो उससे आप चेक कराएं और उनमें जो आपको वो सजेशंस दें उनको फिर फॉलो करें। इसके अलावा जो टॉपर्स के ऐसे हैं आप उनसे भी मदद ले सकते हैं कि उन्होंने क्या लिखा, कैसे लिखा, इस पर कर सकते हैं। इसके अलावा मुझे लगता है कि योजना और कुरुक्षेत्र के आर्टिकल्स पढ़ने चाहिए, वो बहुत काम आते हैं क्योंकि उनमें आपको दिखाई देता है कि एक विषय पर शुरुआत कैसे की गई है, उसका विकास कैसे हुआ और उसका अंत कैसे हुआ।
वो काम आना ज़रूर, उसका अंत कैसे,
तो योजना और कुरुक्षेत्र से काफ़ी मदद मिलती है ऐसे के संदर्भ में।
बिल्कुल सही बात है।
Dhawal के साथ इतनी रोचक जानकारी का हमारा ये सफ़र आगे भी जारी रहेगा इस छोटे से ब्रेक के बाद।
Over 23 years of excellence, more than 3,000 selections in civil services so far. Chanakya IAS Academy, nurturing leaders of tomorrow.
अब थोड़ी सी हम बात करते हैं जनरल स्टडीज़ के पेपर्स के बारे में। सबसे पहले मैं आपसे पेपर फोर की चर्चा करना चाहूँगा, जो एथिक्स इंटीग्रिटी एप्टीट्यूड का पेपर है। उस पेपर के बारे में एक तो अपने बेसिक जो नॉलेज और इंफॉर्मेशन बेस्ड है, दूसरा केस स्टडीज़ है। तो इसको थोड़ा आप समझाइए कि आपने कैसे तैयारी की, जो दूसरों को भी आप शेयर करना चाहेंगे एक्सपीरियंस,
फोर्थ पेपर में सबसे ज़रूरी जो होती है कि जो उसके syllabus में शब्द दिए गए हैं, इंटीग्रिटी है, सत्यनिष्ठा है, ऑब्जेक्टिविटी है, इन सारी शब्दों को लेके आपकी समझदारी बहुत क्लियर होनी चाहिए, आपका कॉन्सेप्ट बहुत क्लियर होना चाहिए कि इसका मतलब क्या है और उन शब्दों का व्यवहारिक जो प्रशासन में है वो प्रयोग कैसे हो सकता है। इसके अलावा आप प्रैक्टिकल एग्जाम्पल्स डाल सकते हैं, फिर आपकी जो संविधानगत समाजगत जो मान्यताएं हैं उसके साथ उन शब्दों को कैसे सामंजस्य बैठा सकते हैं, तो ये बहुत ज़रूरी है।
कनेक्ट कर सकते हैं।
इसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट जो पार्ट है वो है केस स्टडी, कि केस केस स्टडी आप कैसे मतलब सॉल्व कर रहे हैं।
केस स्टडीज़ के बारे में थोड़ा हम लोग विशेष कैसे हैंडल करना चाहिए आपके हिसाब से?
देखिए, मुझे लगता है कि केस स्टडी के संदर्भ में सबसे पहले तो केस स्टडी को दो बार या तीन बार कम से कम पढ़ना चाहिए, क्योंकि उसके कई एंगल्स होते हैं, कई स्टेक होल्डर्स होते हैं, उनके पॉजिटिव माइनस पॉइंट होते हैं, प्रोज एंड कॉन्स होते हैं, उनको समझने की ज़रूरत होती है। और एज ए एडमिनिस्ट्रेटर आप क्या रोल अदा करेंगे इसकी प्लानिंग आपको करनी होती है। तो मुझे लगता है कि केस स्टडी सबसे पहले पढ़नी चाहिए दो से तीन बार। उसके बाद आपको ये देखना चाहिए कि जो आपका civil services रूल कहता है या जो भी आपकी संविधान का शक्तियां हैं उसके तहत आप क्या कर सकते हैं। मुझे लगता है कि कभी भी उसमें ऐसे सजेशंस नहीं देने चाहिए जो बहुत अव्यवहारिक हों, या वो ऐसे सजेशंस नहीं देने चाहिए जो आपकी संविधानगत मान्यताओं के उल्लंघन कर रहे हों।
हम्म हम्म।
हमेशा अपनी सत्यनिष्ठा और जो इंटीग्रिटी है, जो ईमानदारी है, उसको बचाते हुए जो एक व्यवहारिक समाधान निकल सकता है जिसमें सभी का हित हो, तो वो मुझे लगता है कि केस स्टडी के लिए सबसे बेहतर स्ट्रेटजी होती है। और इसको सॉल्व करने के लिए आपको घर पे प्रैक्टिस करने की ज़रूरत होती है। आप अलग अलग केस स्टडीज़ में रख के अपने आप को सोचिए कि आपको एज ए एडमिनिस्ट्रेटर क्या करना है, और ध्यान रखिए एज ए एडमिनिस्ट्रेटर, ना कि किसी और पक्ष से सोचने की ज़रूरत है।
क्या करना है? तो मेरे ख्याल से बेसिकली जो है ये एक तरह का एक रिटन इंटरव्यू है जो किसी कैंडिडेट का पर्सनालिटी का
हम्म हाँ, कह सकते हैं कि आपकी ईमानदारी की एक लिखित परीक्षा है।
यहाँ लिखित परीक्षा है कि जो चीज़ बाद में इंटरव्यू में जांचा जाना वो एक ढाई सौ नंबर दे करके।
इस पेपर को इंट्रोड्यूस करने का पीछे लॉजिक भी यही था कि जो भी कैंडिडेट्स का सिलेक्शन हो हो आगे के स्टेजेस के लिए, उनमें कहीं ना कहीं एक बेसिक इंटीग्रिटी हो।
हम्म
UPSC ये चेक करना चाहती है।
हम्म। अब थोड़े से हम लोग जो है पेपर वन की चर्चा करते हैं कि उसमें उसके बारे में ब्रीफ में बताइए कि क्या सोचते हैं आप।
पेपर वन का सिलेबस बहुत ज़्यादा है क्योंकि उसमें कई सब पार्ट्स हैं, हिस्ट्री है, ज्योग्राफी है, इंडियन सोसाइटी है, वर्ल्ड हिस्ट्री है, कल्चर भी है।
कल्चर वे हम्म
तो मुझे लगता है कि इसको थोड़ा सा ज़्यादा टाइम देना चाहिए क्योंकि सिलेबस बड़ा है तो तैयारी के सेक्शंस ज़्यादा हैं। और लेकिन इसमें एक अच्छी बात यह है कि अगर सोसाइटी का पोर्शन छोड़ दें तो करंट अफेयर्स की भूमिका थोड़ी सी सीमित होती है, एकदम ख़त्म नहीं होती है, क्योंकि अगर नया पैटर्न पे क्वेश्चंस देखें तो करंट अफेयर्स से रिलेटेड इतिहास में भी सवाल पूछे गए हैं, ज्योग्राफी में भी पूछे गए हैं, तो लेकिन उतना डायनेमिक नहीं है जितना डायनेमिक सेकंड और थर्ड पेपर है।
हम्म हम्म पूछे गए हैं।
तो थोड़ा सा आप ठहर के तैयारी कर सकते हैं, NCERT से मदद ले सकते हैं, या जो बेसिक किताबें हैं आपकी विपिन चंद्रा है, इन सबसे आप सहायता मिल सकते हैं।
बाकी पेपर इसको मतलब fundamentals पे ज़्यादा ध्यान दे करके इसको मजबूत किया जाए।
हाँ, fundamentals पे ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। इसमें मैप आप बना सकते हैं एग्ज़ाम में जिसमें आपको अच्छे अंक आ सकते हैं। सोसाइटी के लिए आप करंट अफेयर्स में जो डेवलपमेंट हो रहे हैं उनको देखिए, या कोई इंटरनेट की वेबसाइट फॉलो कर सकते हैं, तो इससे आपको फर्स्ट पेपर के लिए कंटेंट मिल जाएगा।
और पेपर टू के बारे में क्या कहते हैं आप जीएस का?
मिल जाएगा। पेपर टू में देखिए कई पोर्शन है, जैसे इंटरनेशनल रिलेशन है, गवर्नेंस है और पॉलिटी है। तो ये तीन सेक्शन है जो बड़े इंपॉर्टेंट हैं। इंटरनेशनल रिलेशन के लिए आपको करंट अफेयर्स की तैयारी करनी होती है, करंट अफेयर्स है वो इंटरनेशनल रिलेशन हाँ वो आते हैं।
जो मोस्टली करंट बेस्ड तैयार हो जाते हैं।
गवर्नेंस के लिए आप एआरसी की रिपोर्ट्स को अपना स्टडी मटेरियल के रूप में यूज़ कर सकते हैं, जो एडमिनिस्ट्रेशन रिफॉर्म कमेटी की रिपोर्ट्स हैं उसमें जो सिटीजन चार्टरशिप के चैप्टर्स हैं या फिर गवर्नेंस के चैप्टर हैं उनको देख सकते हैं।
रिस्पॉन्स कर।
बाकी पॉलिटी के लिए जो भी आप बेसिक किताबें पढ़ते हैं उनको देखिए। इसके अलावा करंट अफेयर पे काफ़ी फोकस करिए, जो भी नए बिल इंट्रोड्यूस हो रहे हैं या सुप्रीम कोर्ट का कोई वर्डिक्ट आया है या किसी पे सुप्रीम कोर्ट के जज ने कमेंट किया है या फिर कोई लॉ कमीशन की रिकमेंडेशन आई है या कोई ऐसा जो डॉक्यूमेंट आया है, तो उनको ध्यान में रखिए, क्योंकि मूलतः प्रश्न वहीं से बन रहे हैं। तो करंट अफेयर्स आपको इस तरीके से देखने की ज़रूरत है।
और पेपर थ्री के बारे में क्या कहते हैं?
पेपर थ्री में तीन सेक्शन है मूलतः अगर देखा जाए तो भारतीय अर्थव्यवस्था है, एनवायरनमेंट और साइंस टेक्नोलॉजी है।
इंडियन इकॉनमी के लिए सबसे ज़रूरी है जो डॉक्यूमेंट है वो हमारा इकोनॉमिक सर्वे और बजट है। इनके बिना इंडियन इकॉनमी में उतरना मुझे लगता है कि काफ़ी मुश्किल होगा आपके लिए।
बजट है।
तो इंडियन इकॉनमी में इकोनॉमिक सर्वे देखिए, बजट देखिए, कुछ रिपोर्ट्स आई हैं उनको देखिए, जैसे रेलवे पर भी विवेक देवराय कमेटी की रिपोर्ट्स कुछ साल पहले आई थी, उनको देखिए।
राइट राइट
फिर कोई नया सजेशंस आया है, वित्त मंत्री का बजट भाषण है, उसमें क्या क्या है उसको देखिए। इसके अलावा इन्वायरमेंट में जो भी करंट डेवलपमेंट हो रहे हैं, आजकल वैसे भी इन्वायरमेंट काफ़ी हॉट टॉपिक है, तो फिर जो भी करंट डेवलपमेंट हो रहे हैं उनको देखिए। साइंस टेक में भी यही होता है कि ये थर्ड पेपर अगर देखा जाए टोटली वो पूरा पूरा करंट ओरिएंटेड है।
करंट ओरिएंटेड।
जितना बेहतर आप करंट अफेयर्स पे आपकी पकड़ होगी, थर्ड पेपर में आपके मार्क्स उतने अच्छे होंगे।
अब थोड़ा इंटरव्यू की बात करते हैं। सिविल सर्विसेज इंटरव्यू आपने कितने बार इंटरव्यू दिए?
ये मेरा दूसरा इंटरव्यू।
दूसरा इंटरव्यू, आपकी अपनी तजुर्बा क्या रहा इस इंटरव्यू के बारे में?
इंटरव्यू मुझे लगता है कि काफ़ी इंडिविजुअल पर डिपेंड करता है कि हर व्यक्ति की पर्सनालिटी वहाँ पर किस तरीके से आती है, और UPSC चाहती भी यही है, इंटरव्यू बोर्ड चाहता भी आपसे यही है कि आप जो हो वही आप वहाँ पे प्रदर्शित करें वहाँ पर, और वो इंटरव्यू बोर्ड आपको देख भी लेते हैं इसी आधार पे। तो मुझे लगता है कि इस इंटरव्यू में सफल होने का सबसे अच्छा तरीका होता है कि आप ईमानदार हों वहाँ पर।
यदि हम आपसे पूछें कि वो UPSC अपने इंटरव्यू में क्या देखना चाहती है कैंडिडेट में, तो कुछ पॉइंट फॉर्म में बताया कि इन चीज़ों पे ध्यान रखना चाहिए जो कैंडिडेट्स को ध्यान।
कुछ ऐसे खास पॉइंट्स।
मुझे लगता है कि सबसे बड़ी ज़रूरी होती है कि आप ईमानदार हैं कि नहीं। इस चीज़ को इंटरव्यू देख इंटरव्यूअर देखना चाहता है कि आप सच बोल रहे हैं या नहीं।
हम्म।
मतलब अगर आप में कोई कमी है तो आप वो उस चीज़ को एक्सेप्ट कर रहे हैं या नहीं, कि वहाँ पर भी आप ब्लफिंग कर रहे हैं, तो ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। तो ईमानदारी सबसे बड़ी ज़रूरी। फिर एक
तो सबसे बड़ी चीज़ है, सच बहुत कई बार बहुत कड़वा होता है, तो क्या कड़वाहट के साथ बोल सकता है ये कुछ?
हाँ, उस संदर्भ में आप ये कर सकते हैं कि उस सच उस सच की शब्दावली बदल सकते हैं।
बल बोल कैसे रहे वो इम्पोर्टेंट है।
हाँ, मतलब यहाँ पे एटीट्यूड आपका डिपेंड करता है कि आप कितने पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ जा रहे हैं वहाँ पर।
बात करें।
तो ये एक बहुत ज़रूरी, आपकी लैंग्वेज कितनी सही है वहाँ पर, आप एज ए प्रशासक या एज ए एडमिनिस्ट्रेटर अगर आपको चेक किया जा रहा है तो आपकी लैंग्वेज कितनी अच्छी है, आपका एटीट्यूड कितना अच्छा है, आप जिला संभाल सकते हैं कि नहीं। फिर वो एक चीज़ और चेक करते हैं, वो आप पर प्रेशर भी डालते हैं कभी-कभी कि आप उस प्रेशर में कितना अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, वो ये देखना चाहते हैं, क्योंकि बाद में जाके आपको एक काफ़ी दबाव की परिस्थितियों में काम करना होता है, तो वो प्रेशर भी चेक करते हैं।
हम्म।
तो इन सारी चीज़ों को मुझे लगता है कि ध्यान में रखना चाहिए।
धवल के साथ इतनी रोचक जानकारियों का हमारा ये सफ़र आगे भी जारी रहेगा इस छोटे से ब्रेक के बाद।
Over 23 years of excellence, more than 3,000 selections in civil services so far. Chanakya IAS Academy, nurturing leaders of tomorrow.
Welcome back. आइए अब हमारे ऑडियंस की तरफ रुख करते हैं और जानते हैं कि वो हमारे गेस्ट और एक्सपर्ट से क्या पूछना चाहते हैं। जी प्लीज़।
सर मेरा आपसे पहला क्वेश्चन ये है कि आ, मेरा ऑप्शनल पॉल साइंस है, तो जैसे मैंने पॉल साइंस लिया तो काफ़ी लोगों ने मुझसे ऐसे बोला है कि इसका काफ़ी वाइड सिलेबस है, आपको ये नहीं लेना चाहिए था, पबेट अच्छा ऑप्शनल रहता ये वो, तो क्या ये सही है?
सबसे बड़ी चीज़ है कि ये जो वर्ड आता है कि लोगों का कहना है, ये बहुत ही ख़तरनाक टाइप का क्वेश्चन है जो लोगों के दिमाग में बैठता है। सबसे पहले सिलेबस की जहाँ तक बात है, मोस्ट ऑफ द syllabus, हर सिलेबस की अपनी एक लेंथ है, उसकी अपनी परिभाषा है। इसलिए सबसे पहले आपको ये दिमाग से निकाल देना चाहिए कि लोग क्या कहते हैं। आप सबसे पहले देखिए कि पॉलिटिकल साइंस में यदि आपका लेने का इरादा है, उसमें इंटरेस्ट है, तो सबसे पहले आप अपना उसको सिलेबस को उठाइए, देखिए पिछले साल के क्वेश्चन को देखिए, और सबसे पहले आप बेसिक्स बुक्स को पढ़िए जो NCERT लेब्स की बुक हैं या कुछ और इस लेवल की किताबें, उसको पढ़िए और उस पर अपना डेवलप कीजिए। लोगों के कहने और सुनने की बात आप छोड़ दीजिए और सीधा आप जो हैं अपनी पहचान से, आप, आप अपनी खुशी के साथ और अपने ही इंटरेस्ट के साथ उस सब्जेक्ट को टेकअप करें तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी।
Sir my name is Rajat from UP. Sir mains exam में लिखना कैसे है? अगर कोई क्वेश्चन की स्टार्टिंग मतलब करंट अफेयर से भी है और कोर्स से भी है तो मतलब हम कहाँ से स्टार्ट करेंगे उसे?
देखिए, सबसे ज़रूरी है जो प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है, जो क्वेश्चन UPSC पूछ रही है, उस क्वेश्चंस को समझिए, उस क्वेश्चन के जो सब पार्ट्स हैं उनको समझिए और उन सारे सब पार्ट्स और मेन क्वेश्चन पे बराबर टाइम दीजिए। तो मुझे लगता है कि सबसे अच्छा तरीका होता है कि टू द पॉइंट आंसर लिखना। शुरुआत कैसे करें, इसके बहुत ज़्यादा कैलकुलेशन ना करके जो पूछा जा रहा है सीधे उस पर आएँ, ना कि कोई बहुत ज़्यादा इंट्रोडक्शन देने की ज़रूरत है और बहुत ज़्यादा उसकी भूमिका बांधने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि स्पेस आपके पास कम है, वर्ड लिमिट्स कम है और क्वेश्चंस के सब पार्ट ज़्यादा हैं। एक एक क्वेश्चन में तीन तीन सवाल पूछे जा रहे हैं, तो उनको आप 200 वर्ड में कैसे बांटते हैं ये ज़्यादा ज़रूरी है। तो सीधे टू द पॉइंट आंसर लिखें, वो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है।
I am Manisha from Bhopal and MP. Sir मेरा क्वेश्चन आपसे है, उस हमेशा अपने आप को मोटिवेट रखने के लिए क्या करना चाहिए?
देखिए, UPSC का एग्ज़ाम निश्चित रूप से एक कठिन परीक्षा है, एक साल तक लंबा चलता है, तो मोटिवेशन बहुत ज़रूरी है। मोटिवेट रहने के लिए आप कोई भी अपना एक निजी कारण खोज सकते हैं कि आपको UPSC क्यों क्वालिफाई करनी है, आपको क्यों एक आईएएस, ips या आईएफएस बनना है, ये बहुत ज़रूरी होता है। और साथ में इसके अलावा आप अपनी रुचियों पे, अपने हॉबीज़ पे टाइम दे सकते हैं, ये बहुत ज़रूरी होता है। अंत में ये बात हमेशा याद रखिए कि आ, सच हम नहीं सच तुम नहीं, सच है महज संघर्ष ही। तो ये संघर्ष ही है जो आपको UPSC क्वालिफाई करेगा, क्वालिफाई कराएगा। तो इसलिए संघर्ष के साथ आप मोटिवेट रह सकते हैं।
धवल, बहुत बहुत शुक्रिया आप हमारे शो पर आए और आपने अपना इतना कीमती समय हमें दिया। सर आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया Success Speaks में आने के लिए। ये था आज का हमारा Success Speaks. अगले हफ्ते आज ही के दिन आपसे होगी फिर मुलाकात। तब तक के लिए नमस्कार, गुड बाय।